एक maltimitar आया हुआ है, उसके बारे में जानते हैं और देखते हैं कैसा है maltimitar अपना। तो फाइनली इसको निकालते हैं बाहर, उसके बाद ही देखते हैं इसके बारे में। तो ये देख सकते हैं डब्ल्यू एच डी जेड, जो कि इसका कंपनी का नाम है, जो भी हो ज़बरदस्त होता है। और जितने भी नए लोग काम सीखना चाहते हैं या काम सीखते हैं तो सबसे पहले इसी maltimitar का यूज करते हैं, क्योंकि सबसे सस्ता maltimitar यही होता है। देख सकते हैं डीसी वोल्ट है इसको, इसका फंक्शन किस पे क्या काम करता है ये। तो फाइनली देख सकते हैं इसको निकालेंगे बाहर। अगर मार्केट वैल्यू की बात करें तो आपको अगर होलसेल मार्केट की बात करें तो ये मात्र डेढ़ सौ रुपये का मिलता है। और वहीं फुटकर की बात करें तो आपको दो सौ से ढाई सौ रुपये में ईजिली कहीं किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि किसी भी इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स या इलेक्ट्रिक उपकरण का रेट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम कोई भी इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स होता है या कोई भी स्पेयर पार्ट उसका प्राइस भी बताते हैं और उसके बारे में भी बताते हैं साथ ही साथ। तो देख सकते हैं कितना लाइट वेट है और काफ़ी हल्का है और सबसे सस्ता maltimitar होता है। और रेंज की बात करें, देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे सात सौ पचास वोल्ट एसी चेक कर सकते हैं और इधर डीसी चेक कर सकते हैं। डीसी का मतलब डायरेक्ट करंट होता है। देख सकते हैं यहाँ डायरेक्ट का सिंबल भी दे रखा है। तो आइए इसका प्रोक्स निकालते हैं। और प्रोक्स तो काफ़ी अच्छा नहीं है, क्योंकि मान लीजिए दो ढाई सौ में क्या चाहिए आपको, तो अगर अच्छा प्रोक्स लेंगे तो वही आपको ढाई सौ रुपये का मिलेगा। तो ये उतना अच्छा प्रोक्स नहीं है इसका, लेकिन सबसे सस्ता maltimitar यही होता है और यही सीरीज है, ये कंपनी का है। और एक होता है इसमें जो नॉन ब्रांड होता है। देख सकते हैं कॉमन पे हमेशा ब्लैक प्रोक्स को लगाएंगे और अगर एम्पियर चेंज करना है, चेक करना है तो ऊपर लगाएंगे और हमें वोल्टेज और ओम चेक करना है तो फाइनली देख सकते हैं लगा दिया। और पहले हम चेक करेंगे यहाँ पे कंटिन्यूटी ऑप्शन को, तो देख सकते हैं कंटिन्यूटी ऑप्शन जो कि खुल चुका है। देख सकते हैं इसमें एक छोटा सा बीप भी आता है। तो काफ़ी अच्छा maltimitar है। आइए देखते हैं इसका बोल्ट चेक कर कि ये बोल्ट कितना बताता है। तो फाइनली अपने पास इसमें एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पीछे स्टैंड नहीं दे रखा है, तो इसको इजीली ऐसे रख लेंगे तो आपको दिखाई भी दे देगा। तो बोल्ट चेक करने के लिए अपने पास एक सीरीज बोर्ड है। तो अगर सीरीज बोर्ड के बारे के, के बारे में अगर वायरिंग करना जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में या फिर मेरे वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं सीरीज बोर्ड का वायरिंग कैसे करें। देख सकते हैं कितना अच्छा शो कर रहा है इसमें दो सौ अट्ठाईस वोल्ट और एक्यूरेट सत्ताईस अट्ठाईस हो रहा है कि बे बिल्कुल सही ब्लिंक भी नहीं कर रहा है। तो आइए यहीं पे देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त क्वालिटी है। और इसके साथ ही साथ आप यहाँ पे बहुत चीज़ चेक कर सकते हैं, जैसे कि देख सकते हैं ये अपने पास एक स्विच है। अगर स्विच को चेक करना है कि सही है या ख़राब है तो इसको कंटिन्यूटी रेंज पे चेक करेंगे।
तो देख सकते हैं इसमें बीप का आवाज़ आना चाहिए, कुछ भी साउंड नहीं है तो यानी ये ऑफ है। अब इसको कर दिए ऑन और फाइनली इसको चेक करेंगे। देख सकते हैं वहाँ पे शो कर रहा है, रजिस्टेंस भी बन रहा था, लेकिन अब बिल्कुल डायरेक्ट पावर इसमें मिल रहा है, इसलिए ये बिल्कुल ओके है। तो maltimitar का ये काफ़ी अच्छा होता है, जितने नए लोग हैं ज़्यादातर यही लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे रजिस्टेंस का ऑप्शन दे, दे रखा है, 2000 के, 200 के, 20 के, यहाँ 2000 ओम से 200 ओम तक, और काफ़ी अच्छा है। 750 वोल्ट एसी चेक कर सकते हैं, 1000 वोल्ट तक डीसी। आइए डीसी चेक करके देखते हैं कितना वोल्ट दिखाता है। और देख सकते हैं अपने पास ये 6 वोल्ट की बैटरी है, तो इसको तो पहले देख सकते हैं ये ब्लैक बॉक्स को रेड पे लगाएंगे और रेड वाले को लगाएंगे, और गलती से ख़राब होते होते बच गया। तो देख सकते हैं 20 वोल्ट पे इसको सेट कर लेंगे। ये चीज़ बहुत ही ध्यान रखना होगा क्योंकि हम हमेशा ऑटो maltimitar यूज करते हैं, इसलिए हमें भूला है। तो आप जब भी इस maltimitar को यूज करें तो ज़रूर चेक करें कि ऑप्शन कहाँ पे उसको सेट कर रखें। तो आइए देखते हैं। देख सकते हैं ये 6.42 वोल्ट बता रहा है और यहाँ पे माइनस का सिंबल दिखा रहा था। एक बार और देखें आप, दिखाई दे रहा होगा माइनस का सिंबल दिखा रहा, रहा है क्योंकि हमने माइनस की जगह प्लस और प्लस की जगह माइनस लगा रखा है। तो आइए इसको करते हैं चेंज। तो देख सकते हैं बिल्कुल एक्यूरेट, इससे आप प्लस माइनस भी चेक कर सकते हैं। जिसमें रेड और ब्लैक नहीं दिया है, जहाँ पे प्लस माइनस नहीं दिया है, वहाँ पे maltimitar से भी आप चेक कर सकते हैं कि क्या वो सही है, प्लस कौन सा है माइनस कौन सा है, ये भी आप चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं एक्यूरेट वोल्ट दिखा रहा है 6.465, बस एक्यूरेट है ही। उसके बाद काफ़ी अच्छा ये लगा maltimitar, क्योंकि हम भी काम शुरू में सीख रहे थे जब इलेक्ट्रिक के बारे में, तो इसी maltimitar से काम सीखा है। तो एक सबसे सस्ता सबसे best maltimitar है। ये घर पे भी आप रख सकते हैं यूज करने के लिए कि वोल्ट कितना आया हुआ है, वोल्टेज चेक करने के लिए ये बहुत best maltimitar होता है। हाँ, अगर आप गलती से एसी को डीसी में चेक करेंगे तभी ये ख़राब होगा, नहीं तो जल्दी ख़राब नहीं होता है, क्योंकि।